हमारे मेंन केरेक्टर को एक लड़की से लव एट फर्स सेट हो जाता है बाद में उसे पता चला कि लड़की एक सेक्स वर करें बोडारी लियों से अप्रोच करकर शादी का प्रपोजल देता है पर लड़की अपने पास से इस तरही से भाग नहीं सकती थी क्या उपनी पुर उसके साथ रात बिताने के लिए लोग लोटरी लगा दे थे जिंदर की पार्टनर दे तो अपना सामाद सेल करने के लिए टाउन में आता है एंजल वाक करने के लिए बाहर निगली थी और फर्स टाइम उसने उसे देखा और देखते उसे प्कार हो जाता है उसके क्या है एंजल बुछती कि तुम्हारा एज बता तुम क्या करता हो माइकल कहता है कि मैं फार्म में काम करता हो एंजल बुछती कि क्या तुम्हारी शादी और चुकिया माइकल कहता है कि अब तक तो नहीं हुई एंजल कहती कि तो फिर अपने टाइम को तुम वेस्ट मत करो माइकल ने कहा कि मैं तुम्हारे साथ शादी करना चाहता हूँ पर एंजल उसे वहाँ से बाहर निकाल देती है माइकल कहता है कि मुझे सिर्फ हाफ ओवर दो मैं तुमसे बात करना चाहता हूँ पर एंजल इस बात के लिए नहीं मान दी अगली रात माइकल फिर से डेवल पे करकर एंजल के पास आ गया वह गयर थी कि तुम अपने पैसों को वेस्ट कर रहे हो उसे हमेशा इसे वेडिंग प्रपोजल मिलते रहते है इसमें कोई भी सिरियस नहीं होता आज रात में एंजल उसकी कोई भी बात नहीं मान दी अगली सुबा एंजल की फिरेंड्स माइकल के बारे में बात कर रही थी एक लड़की को माइकल बहुत अच्छा लगा था एंजल कहती कि मैं उसमें इंट्रेस्टेड नहीं हूँ अगर तुमसे डिस्टैक कर देती हो तो मेरे लिए अच्छा ही हो जाएगा रात में उस लड़की ने माइकल को रोकने की कुशिश की लड़की उसे कहती कि एंजल इचा दी थी कि मैं तुमारे पास आजाओ इस बात से माइकल कुशा जाता है और एंजल के पास आ गया एंजल कहती कि अब तुम अपना टाइम में वेस्ट कर रहे हो माइकल कहता है कि अब मैं यहाँ से जाने वाला हूँ और फिर से वापस नहीं आऊँगा मुझे समझ में नहीं आता कि तुम यहाँ पर रहना क्यों चाती हो क्या तुमें मेरे लिए कुछ भी फेलने हो रहा या फिर तुमें कोई फेलिंग सी नहीं है उसे समझाने के लिए उसके पास आया और उसे किस कर लेता है एंजल कहती कि फाइनली तुम मेरे करीब आही गए माइकल है सुनकर उसे दूर चला जाता है कहता है कि पहले मैं तुम से शादी करूँगा और इसे के बाद हमारे बीच कुछ हो सकता है एंजल कहती कि तुम से प्यार नहीं करती वो आदमी मानता नहीं और बॉस के आफिस में चला गया वो बेना परमिशन की दारूप भीने लग जाता है थोड़ी दिन में वहाँ का बॉस ड्यूक वहाँ पर पोरच जाता है उसे गुस्सा आगया और इंजल के सामने उस आदमी को उसने मार डाला वो गयता कि आज से तुम मेरे लिए काम करोगी उसे जो भी काम करने के लिए कहता है कुछ सालों में वो बड़ी होके और उसे बिजनेस पर वो लगा रहता है एक दिन वहाँ बर इंजल के फादर आ गया उन्हें जब रेलाइज हुआ कि उन्होंने क्या किया इसके बाद वो खुद को गोली मार लेता है इस सिचेशन हाथ से निकल रही थी तो वहाँ बर काम करने वाली लेडी एंजल को वहाँ से भगा रहती है उसे में ट्यूक ने उस लेडी को मार डाला था एक शीप में गई दूर एंजल वहाँ से निकल पड़ी इस शीप में भी हर एक आदमी उसी को देख रहा था कुछ लड़किया उसे कहती है कि दुम्हारा साथ टाइम स्प्रेंट करने के लिए आदमी बहुत सारे पैसे पे करेंगे एंजल इस बात के लिए मान जाती है जब वह फाइनली सीटी में बहुचे तो एंजल ने जो भी पैसे कमाये थे ये सब कुछ उससे चीन लेती है और फिर से हम प्रिजेंट देखते है एंजल की तबीए ज़रा खराब हो गए थी है उसके फ्रेंड ने देखा तो उसे बुखाया था वो बुखती ही कि हुआ क्या एंजल कही थी कि माइकल के यहां से जाने के पाद उसके बारे में सोचते सोचते हो भीमार पड़ गी उसने अब सोच लिया था कि काम वो छोड़ देने वाली है एंजल ने अपने सारे पैसे डेचेस के बास सेफ रखने के लिए देव हुए था उसे वो बात करने के लिए डेचेस से कही थी कि आज़ाद होने के बाद तुम करो की क्या क्या तुम किसी के साथ घर वसाओगी, क्या उसके लिए तुम काम करोगी, उस लाइफ से तो अब तुम्हारे पास जो freedom है, ये बहुत अच्छा है, एंजल ने अपना मन बना लिया था, और वो कहती कि मेरे पैसे मुझे वापस देतो, डेचस ने कहा कि तुम यहाँ पर रहती देती है, एंजल को मार मार कर उसकी बहुत ही बुरी हालत उन्होंने कर दी थी, रात में माइकल को सबना है कि एंजल के साथ कुछ बुरा हो रहा है, वो अगली सुआ फरस दिंग वहाँ पहुच जाता है, माइकल डेचस से कहता है कि अब मैं इसे यहाँ से लेका जा रहा एंजल उटकर माइकल से कहती है कि तुमने डेचस को जीतने भी पैसे दिये, वो बहुत ही जादा दे दिये, माइकल कहता है कि उस situation के वज़े से मुझे पैसे देने पड़े, वो इस तरीके से उसे खरीद कर नहीं लाना चाता था, एंजल कहती है कि तुमारे सारे पैसे में मैं वापस कर दूँगे, और इसके बाद मैं यहां से चली जाओंगे, माइकल इस बाद पर सिर्फ हज देता है, उसने कुछ कपड़े उसे दे दिये, एंजल ने पुझा कि क्या है तुमारे वाइफ क्या है, माइकल कहता है कि मेरे सिस्टर के थै, पर एक भीमारी के वज़ तो वहाँ से निकल जाती है, माइकल घर आया तो उसकी रिंग वो रख कर गई थी, फोरेस से स्ट्रगल करते हैं एंजल वहाँ से भागने की कुछिश करती है, माइकल उसे धून लेता है, एंजल ने कहा कि तुम मुझे ओन नहीं करते है, माइकल उसे एक जैकेट और कुछ पानी दे देता है, वो हरता है कि रस्ता बहुत ही दूर है और तुम्हें इसकी जरूरत पड़ेगी, तुम्हारे पास चॉइस है, तुम वापर जा सकती हो, या फिर मेरे पास वापस आ सकती हो, घर पर तुम्हें कमफ़रेबली रहने के लिए जो भी चाहिए, इस सब वापस आने का डिसीजन बहुत ही हाड था, पर फिर भी तुमने करकर दिखाया है, उससे हल मांगती है, और फिर उसके साथ इंटिमेट होना चाहती थी, माइकल कहता है कि अब तक हम दोनों रेडी नहीं है, अगर उससे प्यार नहीं करती, तो माइकल उसके साथ कोई भी र करना, यह सब करते करते हैं, एंजल पी जड़ा एंज्या करने लग गई थी, रात में उससे उसके पास आकर सोने के लिए कहती है, मैकल इसके लिए मना करता है, एंजल नहीं कहा कि मैं तुम्हें समझ नहीं पाती, शायद वो कुद को कंट्रोल नहीं कर पाता, इस वज़े स नोटिस करता है, उसे सहार देता है और कहता है कि हमें कही पर अब चलना चाहिए, एंजल कहती है कि बीच रात में तुम मुझे कहा पर लेकर जा रहे हो, माईकल उसे एक मौंटन पर लेकर आया, एंजल कहती है कि मैंने मेरी लाइफ में जोशी से देखिए, उसकी हाफ भी तुम कभी भी मुझे एक्सेप नहीं करोगे माइकल कहता कि अब तुम अपनी लाइफ को सही करने का डिसीजन ले सकती हो एंजल कहती है कि मुझे पता भी नहीं है कि मैं यहाँ पर हो क्यों तुम मुझे अपने वाइफ मांग दियो मैरे साथ कोई भी रिलेशन्शिप नहीं माइकल कहता है कि तुम्हारा मुझे लाइक करने का मैं सिर्फ वेट कर रहा था और दोमें फिर किस कर लेते हैं घर पर आकर वो इंटिमेट हो गए अगले दिन उनके यहाँ पर माइकल की सिस्टर का हस्बंड जिसका नाम है पॉल वो आ जाता है वो अपने काम के लिए ज़ उसे शौक लगता है वो इसके बारे में कुछ भी नहीं बोलता जब माइकल घर से बाहर चला गया इसके बाद वो एंजल से बात करता है वो पुछता है कि क्या तुम मुझे पहचान दियो एंजल कहती कि मुझे सब आदमियों के चेहरे और एक जैसे लगने लग गया पॉल इंजल के बारे में कुछ भी बोलने रगया तो माइकल उसे पंच कर देता है उसने कहा कि अगर तुम मुझे भाई जैसा प्यार करता तो तुम एंजल को भी एक्सेप्ट करोगे इंसेरन की वज़े से एंजल को बुरा लग रहा था माइकल कहता है कि तुम्हारी पास लाइ मुझे से उसे छोड़ कर जाना जाती थी वाल अब भी बिलूनी कर रहा था कि माइकल खोद एंजल के पास गया था उसे कहता है कि मैं जो तुम्हें राइट दे रहा हूं इसके लिए तुम मुझे पैसे कर सकते हो वाल फिर उसके साथ इंटिमेट हो जाता है सिटी में आने क्या तुम उसे लेकर गए थे तो बहुत गुसा हो गया था वो पॉल से कहता है कि अपने घर लोट जा वरना वे तुम्हें मार डालूंगा वो जल्दी से एंजल के पास पोज़ गया उसे बुचता है कि क्या तुम यहाँ पर रहना चाहती हो वो मना करती है तो उसे लेकर को बाहर आ अगया यहाँ कि आदमें उन्ने जाने नहीं दे रहे थे तो माइकल को सबको मार ना पड़ा एंजल कहती कि क्या तुम बता है कि पॉलल ने मेरे साथ क्या किया माइकल कहता है जो बही कर द runs кого गया था और इस्तरी 스स्रीक नहीं सकता यह जो भी किया इस यह ट्रेन करते थे मेरे फादर ने फिर एक राद एक लड़की मेरे पास भीजी वो एक स्लेव थी पर मैंने उसे भी फ्री कर दिया इसके बाद उपने फादर को छोड़कर हमेशा की लोग कही दूर चला गया माइकल करता है कि हमें यहाँ पर कुछ प्लांस लगाने चाहिए इस चाहते थे उनकी मदद के लिए बहुत ही थैंक्फुल थे उनकी बड़ी बेटी ती जिसका ना था मरियम मरियम एंजल से पुछती है तुम और माइकल मिले कैसे थे एंजल ने उसे सब कुछ सच बता दिया हो दोना अच्छी फ्रेंड्स बन गई माइकल ने बाद में पॉल एंजल ने उसे कहा कि मैं pregnant नहीं हो सकती है ड्यूप ने एक बार डॉक्टर को बलाया था और उन्होंने कुछ किया था पॉल करता है कि हमें कभी भी घिम अप नहीं करना चाहिए कभी भी कोई भी मेरा एकल हो सकता है वो दोनों डिनर करते है और एंजल ने कहा कि संद्राइ में गच्छी से फैमिली स्टार्ट कर सकते हो मर्या माइकल के पास है और कहती कि तुम्हें उसे रोकना पड़ेगा माइकल करता है कि इस बार वापस आने की चॉइस उसकी होनी चाहिए एंजल सीड़ी के एक होटेल में पहुंचती है उसने उनर से गा कि आपके आवर अच्छ करता था और फिर से अपने साथ उसे लेकर जाना चाता था एंजल करती कि तुम मुझे जबर्दस्य नहीं कर सकते हैं यहां लोग मुझे हेल्प करने के लिए पहुंच आएंगे डूक कहता है कि कल आग हमने लगाए थी अगर तुम नहीं मानती तो उन्हों को मार डालेंग माइकल कहता है कि फिर से अगर तुम मेरी अगेंस्ट के तुम्हें मार डालूंगा इसके बाद अपने सब लोगों को एंजल को दिखाना चाता था वो लोगों के सामने आने वाली थी पर वो फर्स टाइम गॉड को प्रे करती है कहती कि मुझे शक्ति देना वो सब लोगों से डूक छोटी लड़कियों को हरास करता है यह सुनने के बाद लोगों का गुस्सा बहुत बढ़ गया वो जाकर चेक करते हैं और जब उन्हें लड़किया मिलके तो डूक को मार डालते हैं डूक के लिए काम करने वाले आदमी भी उसे तंगा गये थे और वो एंजल को ल की तरह जो भी लड़किया होती है उन्हें में आपर एजुकेशन देती हूं और रहने के लिए जगा देती हूं पॉल को सुनकर बहुत अच्छा लगा वो माइकल के वारे में बूच्छती है पर पॉल ने कहा कि मरिया माइकल को ब्रदर की तरह समझती थी माइकल अभी अपना रियल नेम बता दिये उसका नाम सारा था उसने कहा कि मैं तुम्हें यहाँ पर आई लव रू कहने के लिए मैंने जो भी किया इसकिल में सौर्य हूं मेरी वज़े से तुम्हें बहुत तकलिफ हुए माइकल कहता है कि हमें जो भी प्रॉल्म्स थे इंदी सब प्रॉ इसे के साथ इस मुवी का एंड हो जाता है